धन्बाज जिला बागमारा प्रखन के अंतरगत उपस्वास केंद्र राधा नगर में एन्यम स्रीमती अहल्या देवी को नजाने कितनी समस्याओं से रोजाना दोचार होना पड़ता है आए हम और आप एन्यम दिदी की दुख भरी दास्तानों को सुनें मैं हलीमा इजाज और ये है मेरा समुदाय सबसे पहला दिकत है कि यहाँ पानी नहीं है चापकल वेगरा यहाँ पन नहीं है खुछ नहीं है तो रात में एक ट्लेवरी हो जाता है और बिजिली कड़ जाती है तो फिर राग कैसे मैनेच दोचार जाता है तो बहुत दिकत हो जाता है इस तीच बगएरा कैसे पड़ेगा जाता है और एक होता है कि पोल्यों जब होता है तो यहाँ से साथ आठ कैंद्रे पड़ता है और सब का एक ही जगा बूत यहीं बनता है कोई साहिया करने नहीं चाहती है उसमें बहुत जमेला होता है एक्स्टार पैसा दे के हमको खुद करवाना पड़ता है एक एनम को कितना सेंटर देखना चाहिए? आठ सेंटर. हमारे रादानगर के अंतरगात तेज केंदर आता है. उसमें चवदा केंदर हमें देखना पड़ता है. एक एबिरिंग करके सिस्टर है एनम, उसमें देखती है, आठ केंदर. और एक दिन में दो-दो केंदर, तिन-तिन केंदर करके हम इनेशन करते हैं, उसमें कभी छूट भी जाता है, और छूट नहीं जाता है, अगर कैसे करके भी कर लेते हैं, तो रिपोर्ट ही नहीं देने सकते हैं, उतना आम से रिपोर्ट बनता ही नहीं है. इस वीडियो को मैं इसलिए बनाई इस वीडियो को देखने वाले तमाद दर्सकों से मेरी अपील है कि परभारी चिकिस्ता पदाधिकारी बागमारा असरी एसम जफरुल्ला के संपर्क नंबर 9431511876 पर कोल कर उन पर दवा बनाए ताकि जल्द से जल्द उपस्वास केंद्र राधा नगर में सांसाधोनों की कमी अमंग एनेम दिदी के भरपाई हो सके मैं हलीमा इजाज नईम इजाज के साथ राधा नगर बागमारा धनबा जारखंड से इंडिया नहट की दी